इंदौर में कोरोना की चेन तोड़ने के लिए टीका करण के तहत अब जेल में भी कैदियों को वेक्सिनेशन किया जा रहा है. शनिवार को इंदौर की सेंट्रल जेल में टीका करण की शुरूआत हुई. इस मौके पर इंदौर सांसत सहीत जेल अधिक्षक भी मौजूध थे सेंट्रल जेल अधिक शक राकेश भंगरे ने कहा कि जेल में 1200 कैदियों की शमता है बावजूद इसके सेंट्रल जेल में 270 कैदी फिलहाल बंध है उन कैदियों की वैक्सिनेशन का काम सांसत द्वारा करवाया गया है पिलहाल जेल के अंदर कोई भी कैदी कोरोना पॉजिटिव नहीं है पर अब जेल में आने वाले नए कैदियों का पहले टेस्ट करवाया जा रहा है जिसके बाद उन्हें रिपोर्ट आने तक क्वारंटाइन किया जाता है रिपोर्ट नेगेटिव आने की बाद ही उन्हें बैरक में एंट्री दी जाती है और पॉजिटिव आने पर अस्थाई जेल में उपचार के लिए भरती रखा जाता है पिलहाल जेल के पुराने कैदियों में अभी संक्रमन नहीं फैला है जब ये वैक्षिनेशन की बात आ रही थी तो जेल से बाहर अधिकांस जिन लोगों को वैक्षिकेशन की लग रहे थे वैक्षिनेश कारवाई हो रही थी तो वो आधार कारड के माद्यम से किया जा रहा था लेकिन जेल में बहुत दिनों से बंदी परुद रहते हैं तो अधिकांस बंदियों के पास आधार कारड नहीं थे एसी सिती में नेमित रूप से जेल के अंदर वैक्षिन से कारवाई की जाना संभव नहीं था और इस आधार कारड यू समस्या का समाप्त करने के लिए मेरे द्वारा सांसल मौतर शे आग रह किया गया था सब्सक्राइब करें और मेरी आगरह को माननी सांसन महुदय ने सुविकार किया और जिला प्रसासन से बात करके विदिन 24 अवर्थ में आज वेक्सिनेशन का सिविर आरम करवाया और आज उपसित हुए और शिविर का सुभारम किया गया अब अब क्या है कि बहुत सारी मेरे ऐसे प्रदान मंत्री जी कि यह कि है औरbest निर्वारत कारीकरम के अंतरर कारम तरहसों में चल रहा है और एशी कायकरम के पहत मुझे लोग संस्कृति मन्च से प्रोफेशर मैटर वेश्ट पदार्द करेंगे सब्सक्राइब करेंगे जेल में गौशाला इस्थापित हो जाए। आपजियों के डंठल हो या खादे समगरी को चुनाई और बनाई करने में निकलने वाला अपसिष्ट प्रदार्थ हो तो गौशाला के काम आ सकेगा वहीं हमारे बंद्जियों को एक प्रसिछन के तोर पे गौशाला का प्रेश्च्वा प्राफ्त हो सकेगा इस उत्रेश को मैंने मानी सांसर महदे से आज गौशाला जेल में इस्थावित करने का अगरा है सांसर निदी से या जन सहयुक से जैसा भी उपलवद हो सके इस्थावित करने का अगरा है किया है